तो फ्रेंड्स, आज का जो कंपैरिजन है ये भी एक फैन डिमांडेड कंपैरिजन ही है। Dimensity seven zero two zero versus Helio का G ninety nine. इस बार हीलियो का G ninety nine आपको Realme eleven prime पे देखने को मिलेगा, Realme ten पे देखने को मिलेगा और भी फोन इसके साथ आते हैं। वहीं पे सेवन जीरो टू जीरो आपको देखने को मिलेगा मोटोरोला के जी फिफ्टी फोर पे। तो देखते हैं कि परफॉर्मेंस आपको किसमें ज़्यादा बेटर मिलेगी एंड कौन सा प्रोसेसर आपको चूज़ करना चाहिए। हाय फ्रेंड्स, मेरा नाम है गौरव, आप देख रहे हैं tech room. वीडियो को स्टार्ट करता हूँ बेसिक इन्फॉर्मेशन के साथ हर बार की तरह। यहाँ पे seven zero two zero announce किया गया था फरवरी ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री में, हीलियो मई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में अनाउंस किया गया था। दोनों ही प्रोसेसर लेटेस्ट हैं, एक साल का थोड़ा डिफरेंस देखने को मिल रहा है बट लेटेस्ट he processor है। एंड क्लास की बात किया तो दोनों ही प्रोसेसर मिड रेंज में आएंगे। मॉडल नंबर की बात किया तो हीलियो का model number M T sixty seven eighty nine है। एंड टी डी पी की बात किया तो हीलियो फाइव what based के साथ होगा and Dimensity four watt. Next अब बात करते हैं आर्किटेक्चर की। तो आर्किटेक्चर वाइज दोनों ही जो प्रोसेसर आपको देखने को मिलेंगे वो है ऑक्टा कोर। डायमेंसिटी में होगा two core two point two gigahertz clock Cortex A seventy eight, बाकी जो सिक्स कोर बैटरी एफिशिएंसी के लिए लगाए गए हैं वो टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक हैं कॉर्टेक्स ए फिफ्टी फाइव के साथ। वहीं पे हीलियो की बात की तो यहाँ पे two core two point two gigahertz clock Cortex A seventy six मिलेगा, six core two gigahertz clock Cortex A fifty five देखने को मिलेगा। तो अगर आप यहाँ पे भी कंपेयर करें तो दोनों की फ्रीक्वेंसी सेम है, two core two point two gigahertz clock and बाकी सिक्स कोर टू गीगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक है। तो फ्रीक्वेंसी वाइज तो दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर हैं, बट यहाँ पे कॉर्टेक्स का काफ़ी डिफरेंस आएगा because Cortex A seventy eight Cortex A seventy six से काफ़ी बेटर है। तो परफॉर्मेंस जो आपको देखने को मिलेगी वो Dimensity seven zero two zero में होगी। एंड अब बात करें यहाँ पे फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की तो Dimensity seven zero two zero two thousand two hundred megahertz के साथ होगा एंड G ninety nine में भी two thousand two hundred megahertz की स्पीड आएगी। एंड फैब्रिकेशन की बात करें तो फैब्रिकेशन वाइज भी दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर होते हैं six nanometer T S M C based technology के साथ। एंड जिसका जितना स्मॉल फैब्रिकेशन होगा उतना बेटर होगा, बट दोनों ही सेम है तो यहाँ से कोई डिफरेंस नहीं होगा। बात करते हैं यहाँ पे ग्राफिक सपोर्ट की। तो ग्राफिक सपोर्ट में डायमेंसिटी में मिलता है I M G B X M eight two fifty six जिसका आर्किटेक्चर पावर we are है। वहीं G ninety nine में मिलेगा Mali G fifty seven M C two, इसका आर्किटेक्चर वॉलहॉल है। तो यहाँ पे जो आपको ग्राफिक्स देखने को मिलेगा वो I M G B X M थोड़ा बेटर रहता है। इन गेम ग्राफिक्स हो सकता है दोनों ही प्रोसेसर का सिमिलर मिले। आगे मैं आपको गेमिंग ग्राफिक्स बताऊंगा तो देख लीजिए, तो आपको आइडिया लगेगा बेटर। एंड यहाँ पे थ्री डी मार्क भी बताऊंगा तो और भी आइडिया लगेगा। एंड बात करें यहाँ पे फ्रीक्वेंसी सपोर्ट की तो डायमेंसिटी जो है नाइन हंड्रेड मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉक चलता है, जबकि हीलियो जो है one thousand one hundred megahertz पे क्लॉक रहता है। तो थोड़ी जीपीयू की स्पीड बेटर है बट यहाँ पे इसका जीपीयू वीक है। एंड बात करें फ्लॉप्स की तो डायमेंसिटी जो आपको मिलेगा टू सिक्सटी गीगा फ्लॉप्स पे, हीलियो टू एटी वन पे मिलता है। I think Dimensity का से बेटर होना चाहिए था बट थर्ड पार्टी पे यही मेंशन है। मेमोरी टाइप की बात करें मेमोरी टाइप सपोर्ट पे डायमेंसिटी का L P D D R five support रहता है। इसकी RAM frequency two thousand seven hundred and fifty megahertz की रहती है और three thousand two hundred megahertz की भी हो सकती है। बट हीलियो में L P D D R four X का ही मैक्सिमम सपोर्ट मिलेगा and RAM frequency two thousand one hundred and thirty three megahertz की है। तो यहाँ पे भी इतनी चिंता वाली बात है नहीं because जो फोन आपको मोटोरोला देखने को मिल रहा है उसमें भी L P D D R four X का ही रैम दिया गया है। एंड यहाँ पे बात करें स्टोरेज टाइप सपोर्ट की तो स्टोरेज टाइप सपोर्ट में Dimensity maximum U F S three point one support कर सकता है बट मोटोरोला के केस में यहाँ पे U F S two point two का यूज़ किया गया है। एंड यहाँ पे हीलियो का मैक्सिमम सपोर्ट ही U F S two point two का है।
नेक्स्ट अब बात करते हैं यहाँ पे गेमिंग ग्राफिक सपोर्ट की। तो गेमिंग ग्राफिक सपोर्ट में Dimensity का डेटा मैंने जो लिया है वो मोटोरोला के जी फिफ्टी फोर से लिया है एंड हीलियो का डेटा मैंने Redmi eleven prime four G या फिर आप Realme ten भी बोल सकते हैं, दोनों का डेटा सेम आता है। एंड बात करें यहाँ पे free fire max की, तो यहाँ पे फोर्टी का सपोर्ट ही मिलेगा दोनों ही प्रोसेसर के साथ। I think seven zero two zero में सिक्सटी का भी ऑप्शन मिल सकता है, बट जी नाइन्टी नाइन के केस में फोर्टी ही दिखने को मिला। एंड यहाँ पे ग्राफिक्स जो है मैक्स हाई ही देखने को मिल रही है दोनों ही प्रोसेसर, मतलब मैक्सिमम पे ही चल रहे हैं दोनों ही प्रोसेसर। बात करें पबजी मोबाइल की, तो पबजी मोबाइल यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाला है because इसमें ग्राफिक्स थोड़ी डिफर करती है, क्योंकि यहाँ पे फोर्टी एच डी हाई दोनों ही प्रोसेसर में देखने को मिलेगा। बट अगर आप परफॉर्मेंस की बात की जाए तो सेवन जीरो टू जीरो थोड़ा बेटर रहने वाला है जी नाइन्टी नाइन से, लेकिन इतना भी डिफरेंस नहीं आएगा because यहाँ पे जी नाइन्टी नाइन काफ़ी यहाँ पे ऑप्टिमाइज करके दिया गया है। वहीं पे बात करें कॉल ऑफ ड्यूटी की, तो फोर्टी एंड थर्टी का सपोर्ट आएगा। ग्राफिक सपोर्ट में सेवन जीरो टू जीरो में हाई मैक्स सपोर्ट आता है, जबकि जी नाइन्टी नाइन में मीडियम हाई सपोर्ट आता है। तो ओवरऑल गेमिंग एक्सपीरियंस आपको सेवन जीरो टू जीरो में बेटर देखने को मिलेगा। Better gaming and better in game graphics भी सपोर्ट आपको सेवन जीरो टू जीरो में ही देखने को मिलेगा। अब बात करते हैं वीडियो कैप्चर की, तो वीडियो कैप्चर वाइज दोनों प्रोसेसर सिमिलर है, two K at thirty F P S का सपोर्ट करेंगे, प्लेबैक भी सिमिलर है, दोनों का डिस्प्ले रेजोल्यूशन भी सिमिलर है two thousand five hundred twenty into ten eighty pixels. And यहाँ पे एन पी यू की अगर बात की जाए तो दोनों के पास एन पी यू भी मिल जाते हैं। बट यहाँ पे कनेक्टिविटी का एक मेजर डिफरेंस देखने को मिलेगा because जो सेवन जीरो टू जीरो है वो एक फाइव जी प्रोसेसर है एंड हीलियो का जो प्रोसेसर है वो एक फोर जी प्रोसेसर है। वहीं पे फोर जी की बात करें तो एल टी कैट एटीन मिलेगा इधर एंड हीलियो में आपको एल टी कैट थर्टीन का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि यहाँ पे आपको कनेक्टिविटी में थोड़ा पीछे कर देगा। ब्लूटूथ की बात करें तो Bluetooth five point two and five point two की टेक्नोलॉजी मिल जाती है। हो सकता है फ्यूचर अपग्रेड में आपको हीलियो में फाइव पॉइंट थ्री भी देखने को मिले। वैसे I think Redmi की इलेवन प्राइम में फाइव पॉइंट थ्री ही देखने को मिलता है एंड हो सकता है आपको फाइव पॉइंट वन का भी सपोर्ट मिले, तो ये ब्लूटूथ का ऊपर नीचे होता रहता है। एंड बात करें यहाँ पे वाईफाई सपोर्ट की, तो वाईफाई में दोनों ही जो प्रोसेसर आते हैं वो वाईफाई फाइव के साथ आते हैं। अब बताता हूँ बेंचमार्क स्कोर। गीक बेंचमार्क की बात करते हैं सबसे पहले। गीकबेंच सिक्स का नंबर है वैसे ये। सिंगल कोर परफॉर्मेंस की बात की जाए Dimensity का स्कोर नाइन ट्वेंटी आता है, हीलियो का स्कोर सेवन थर्टी आता है, तो थोड़ा परफॉर्मेंस ड्रॉप आपको देखने को मिलेगा सिंगल कोर में ही because में कॉर्टेक्स ए सेवेंटी सिक्स का सपोर्ट किया गया है। मल्टी कोर की बात किया तो Dimensity का two thousand two hundred and eighty nine आएगा एंड हीलियो का जो है one thousand nine hundred and ninety five आएगा। थोड़ा सा पीछे है बट पीछे है वही same reason Cortex A seventy six की वजह से। नेक्स्ट अब बात की जाए यहाँ पे बेंचमार्क स्कोर Antutu टेन से मैंने इसका नंबर लिया है। Dimensity का जो नंबर है वो Antutu टेन का ही है, तो इसका four lakh seventy seven thousand तक आएगा, जबकि हीलियो का जो नंबर है वर्जन नाइन से, I think ये अगर वर्जन टेन पे इसका नंबर लेंगे तो फोर लैख टेन थाउजेंड तक क्लोज करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे बात की जाए थ्री बेंचमार्क स्कोर की, Dimensity का जो स्कोर है two thousand four hundred plus है, मतलब गेमिंग में काफ़ी बेटर हो जाएगा, जबकि हीलियो का score one thousand two hundred plus है। ये भी एक अच्छा नंबर है मीडियम गेमिंग करने के लिए, बट ये जो two thousand four hundred plus है तो काफ़ी कम है। अब बताता हूँ कंक्लूजन कि डिफरेंस आपको कितना देखने को मिलेगा रियल लाइफ वर्ल्ड में। सीपीयू परफॉर्मेंस की अगर बात की जाए तो Dimensity का स्कोर पैंतालीस आता है एंड यहाँ पे हीलियो का स्कोर सैंतीस आएगा। काफ़ी डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा परफॉर्मेंस के बीच में। अगर आप एक वीडियो रेंडर कर रहे हैं, मैं अपने जी नाइन्टी नाइन का ही आइडिया बताता हूँ, तो एक वीडियो मुझे रेंडर करने में, जो भी आप मेरी वीडियो देखते हैं छः से आठ मिनट के बीच वाली video, full H D video आपको रेंडर करने में तीस से चालीस मिनट लग जाएगा Helio G ninety nine पे ऑन साइबरलिंक पावर डायरेक्टर या फिर काइन मास्टर पे।
एंड वहीं सेवन जीरो टू जीरो में आपको ये टाइम काफ़ी कम लगने वाला है, आपको ये जो टाइम लगेगा बीस से तीस मिनट का लगेगा। एंड बात करें गेमिंग परफॉर्मेंस की तो Dimensity का स्कोर थर्टी आएगा एंड हीलियो का स्कोर ट्वेंटी फाइव आएगा। दोनों की ही इन गेम ग्राफिक्स लगभग से ही सिमिलर है, बट बेटर परफॉर्मेंस आपको सेवन जीरो टू जीरो में देखने को मिलेगी। बैटरी लाइफ में तो दोनों ही प्रोसेसर सिमिलर है, एटी फोर का स्कोर करेंगे because दोनों ही जो प्रोसेसर हैं वो six nanometer T S M C based technology के साथ आते हैं। एंड अगर आप अपना फ़ोन खाली यूज़ ही कर रहे हैं, मतलब कोई काम नहीं कर रहे हैं, बस फ़ोन से बात कर रहे हैं, तो आपका फ़ोन आराम से चार पाँच दिन चल जाएगा। मेरे केस में यही है, वो फ़ोन की बैटरी चार पाँच दिन चल जाती है अगर मैं वीडियो एडिट ना करूँ, और वीडियो एडिट करने पे वो तीन से चार दिन ही चलता है, मतलब तीन से चार घंटे ही चलता है। चार दिन तो आपको नॉर्मल एकदम कुछ भी यूज़ नहीं करना है तब चलेगा। Tech Room स्कोर की बात करें तो Dimensity का स्कोर सैंतालीस स्कोर करेगा एंड हीलियो का स्कोर इकतालीस स्कोर करेगा। चालीस प्लस अच्छा स्कोर है, आप ले सकते हैं Helio G ninety nine को भी, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छी आ जाती है। लेकिन अगर आपको एक फाइव जी प्रोसेसर चाहिए तो डेफिनेटली Dimensity एक क्लियर विनर हुआ, परफॉर्मेंस के मामले में भी, गेमिंग के मामले में भी, एंड ओवरऑल एक विनर प्रोसेसर है Dimensity seven zero two zero. अगर आपको इन दोनों प्रोसेसर में से कोई भी प्रोसेसर पसंद आया हो, यूज़ कर रहे हो या फिर बाई करने वाले हैं तो ज़रूर बताइएगा ताकि और लोगों की भी हेल्प हो सके। वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिएगा ताकि मेरी हेल्प हो सके। Thanks for watching.